गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है genius shiksha यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज के इस class me हम जो है ना हिंदी की varnamala english mein सीखेंगे, जिसमें जो है ना हिंदी का जो व्यंजन अक्षर है क से ज्ञ तक, उसको जो है ना आपको english में पढ़ना और लिखना दोनों सिखाऊंगा, ठीक है, ताकि आगे आपको english में नाम लिखना, पढ़ना या whatsapp पे मैसेज भेजना और पढ़ना दोनों आ जाएगा, ठीक है। तो आप जो है ना इस class को last तक जरूर dekhiyega, ठीक है। इससे पहले वाला जो हमारा class था, फर्स्ट class था, और ये दूसरा class है। फर्स्ट class में हम आपको अ से अह तक जो है ना english में लिखना सिखाया था, ठीक है। तो आज हम इसको क से ज्ञ तक जो है ना हिंदी का जो व्यंजन है उसमें आपको english में सिखाएंगे, ठीक है। तो आइए आज की इस class को हम शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले आज के इस class को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आप class को देखने के बाद भूल जाते हैं। तो आइए आज की इस class को हम शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहला अक्षर है क। तो देखिए क, देखिए क में जो है ना अ का उच्चारण आता है, अ का साउंड जो है ना आता है। देखिए यहाँ पे क, ये जो है ना दो अक्षरों से मिलकर बना होता है, क आधा क, और इसमें अ की साउंड जब निकल होता है तब ये पूरा बनता है क। अगर अ की साउंड हम निकाल देंगे तो क्या होगा कि आधा अक्षर हो जाएगा क ख ग घ। तो देखिए तो इसका english कैसे होगा, क, क का english क्या होगा, देखिए यहां पे तो आधा क के लिए क्या होगा, के होता है, और इसमें अ की साउंड है तो क्या लगेगा, ए लगेगा, यानी के ए से क, ठीक है। देखिए ख यानी क से ज्ञ तक, यहां पे हम एक्स्ट्रा अक्षर लिखे हैं श्र, ठीक है। तो यहां तक जो है ना इसमें अ की साउंड आता है, उच्चारण होता है, अ की साउंड आता है, तो सभी में जो है ना ए लगेगा, ठीक है, अ की साउंड के लिए, ठीक है। देखिए यहां पे ख, तो ख का english क्या होता है, के एच से ख, और इसमें अ की साउंड के लिए क्या लगेगा, ए लगेगा, तो क्या होगा, के एच ए से ख, ठीक। चलिए यहां पे देखिए ग, तो ग का english क्या होगा, जी, और अ के साउंड के लिए ए, तो क्या होगा, जी ए से ग। घ, देखिए यहां पे जी एच ए से घ, ठीक। तो आप तो समझ गए हैं ना कि ए कहां से आया है, कैसे आया है, ठीक है। तो उसमें जो है ना अ की साउंड के लिए ए लगाए हैं, ठीक है। देखिए यहां पे अंग, तो एन जी ए से अंग। च, देखिए यहां पे सी एच ए से च, ठीक। अब देखिए यहां पे छ, तो छ का english क्या होता है, सी डबल एच और यहां पे ए लिख देंगे तो क्या हो गया, सी डबल एच ए से छ। देखिए यहां पे ज, तो ज के लिए क्या होगा, जे ए से ज, जे ए से ज, ठीक। आइए यहां पे देखिए झ, तो झ का इंग्लिश क्या होता है, जे एच ए से झ, जे एच ए से झ। ईया का देखिए इंग्लिश क्या होता है, वाई एन ए से ईया, वाई एन ए से ईया। तो आइए यहां पे हम और देखते हैं। यहां पे ट, देखिए ट का इंग्लिश क्या होगा, आधा ट के लिए टी और इसमें अ की साउंड आ रहा है तो ए, तो क्या होगा, टी ए से ट। ठ, देखिए यहां पे टी एच ए से ठ। अब देखिए यहां पे ड, ड, ड़, ड़, ठीक है ना, इसका ड़ भी उच्चारण होता है, ड। देखिए तो क्या होगा ड का, देखिए यहां पे डी ए से द, ड, ठीक, डी ए से ड। ढ देखिए डी एच ए से ढ। और अण का देखिए यहां पे एन ए से अण, ठीक। चलिए यहां पे देखिए त, तो त का इंग्लिश क्या होता है, टी ए से त। थ देखिए, थ का जो इंग्लिश होगा देखिए यहां पे टी एच ए से थ। द, द का देखिए इंग्लिश डी ए से द। अब देखिए यहां पे ध, तो ध का इंग्लिश देखिए डी एच ए, यानी डी एच ए से ध। न देखिए यहां पे एन ए से न। आइए यहां पे देखिए, ठीक है, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलिए यहां पे देखिए प, तो प का इंग्लिश क्या होगा, पी ए से प। फ देखिए यहां पे पी एच ए से फ, या एफ ए से फ, दोनों से होता है, पी एच ए से फ या पी एफ ए से फ, ठीक। चलिए यहां पे देखिए ब, तो बी ए से ब, ठीक। यहां पे देखिए भ, तो भ का इंग्लिश देखिए बी एच ए से भ। अब यहां पे देखिए म, तो म का इंग्लिश क्या होगा, एम ए से म, एम ए से म। देखिए यहां पे य, तो वाई ए से य, ठीक, वाई ए से य। र, तो र का इंग्लिश देखिए आर ए से र। ल, देखिए यहां पे एल ए से ल। व का देखिए वी ए से व होता है या डब्ल्यू ए से व होता है, दोनों में से आप कोई लिख सकते हो एक, ठीक है ना। वी ए से व या डब्ल्यू ए से व, ठीक है। देखिए यहां पे तालव्य श, इसका जो इंग्लिश होता है एस एच ए, यानी एस एच ए से तालव्य श। देखिए यहां पे मूर्धन्य श, सेम उसी का इंग्लिश होता है इस, या इसका भी इंग्लिश होता है same S H A, same मूर्धन्य श, इसका भी और इसका दोनों का उच्चारण सेम होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दंत स, तो इसका जो है ना एस ए से दंत स, एस ए से दंत स। ह, देखिए यहां पे एच ए से ह, देखिए यहां पे छ, देखिए यहां पे के एस एच ए से क्या होगा, छ होगा, के एस एच ए से छ। अब देखिए यहां पे त्र, तो टी आर ए से त्र। ज्ञ क्या होगा, जी वाई ए से ज्ञ। अब देखिए यहां पे श्र, तो श्र का इंग्लिश क्या होगा, एस एच आर ए, तो ए आपका बन गया एस एच आर ए से श्र। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप क से ज्ञ तक, यानी श्र भी इसमें है, ज्ञ तक आप जो है ना इंग्लिश में लिखिएगा, ठीक है। तो चलिए इसको जो है ना अब इसको पढ़ना आपको बताते हैं कि इसको कैसे पढ़ा जाएगा और याद कैसे कर जाएगा, ठीक है। देखिए यहां पे, तो देखिए यहां पे के ए से क, देखिए आपको स्कूल या कोचिंग कहीं पे भी आपको बताया होगा के से क, के एच से ख, हम भी बचपन में यही चीज पढ़े थे, ठीक है। लेकिन जैसे हम यूट्यूब पे पढ़ाना चालू किया, जैसे इससे पहले हम बच्चों को जब पढ़ा रहे थे कोचिंग में, तो इसको मैंने देखा और इसको जो है ना उसके बाद जो है हम यहाँ पे अ की साउंड के लिए ए का प्रयोग करने लगे, ठीक है। तब से हम जो है ना ये चीज पढ़ा रहे हैं, ठीक है। हम भी पहले पढ़े थे के से क, के से ख, जी से ग, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अ की साउंड के लिए आपको ए लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या होगा, के ए से क, के एच ए से ख, जी ए से ग, यहां पे देखिए जी एच ए से घ, एन जी ए से अंग। अगर आपसे कोई पूछता है ख का इंग्लिश क्या होता है तो के एच ए बताइएगा, के एच ए से ख। ठीक, देखिए यहां पे सी एच ए से च, सी डबल एच ए से छ, जे ए से ज, जे एच ए से झ, वाई एन ए से ई। देखिए यहां पे टी ए से ट, टी एच ए से ठ, डी ए से ड, डी एच ए से ढ, एन ए से अ। ठीक है, चलिए यहां पे देखिए टी ए से त, टी एच ए से थ, डी ए से द, डी एच ए से ध, एन ए से न, पी ए से प, पी एच ए से फ या एफ ए से फ, बी ए से ब, बी एच ए से भ, एम ए से म, वाई ए से य। यहां पे देखिए क्या है, आर ए से र, एल ए से ल, वी ए से व या डब्ल्यू ए से व, एस एच ए से श, तालव्य श, श उच्चारण होता है, ठीक है। एस एच ए से मूर्धन्य श, श, ठीक। एस ए से स यानी दंत स, एच ए से ह, के एस एच ए से छ, टी आर ए से त्र, जी वाई ए से ज्ञ, एस एच आर ए से श्र। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप क से ज्ञ तक हिंदी का जो अक्षर है यानी हिंदी का जो व्यंजन है उसको आप अंग्रेजी में याद कीजिएगा। आप जो है ना इसको अपने कॉपी में लिख लीजिए पूरा क से यहाँ श्र तक ले, और हिंदी भी और उसके जस्ट नीचे इंग्लिश। और लिखने के बाद जो है ना आपको पहले खूब बार बार उसको पढ़ पढ़ करके याद कर लीजिएगा। जब याद हो जाएगा तब उसको जो है ना आप बिना देखे हुए लिखने का प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर आपको बिना देखे हुए लिखने नहीं आएगा तो आप उसको देख देख के पहले अच्छे तरीके से लिखने का प्रैक्टिस कीजिएगा। जब पूरा आ जाएगा तब आप बिना देखे हुए लिख करके उसके बाद मिलाइएगा कि आपका कितना सही हुआ है। अगर आप पूरा सही लिख देते हैं तो समझ जाइए आपको याद हो गया है और लिखना भी आ गया है, ठीक है। अगर आपको ये पढ़ना और लिखना नहीं आता है तो आगे जो हमारा class आएगा, तीसरा नंबर class आएगा, बिना मात्रा से बने दो अक्षर के शब्द और जो भी है उसको english में लिखना सिखाएंगे, तो वहां पे आप जो है ना लिख नहीं पाइएगा, ठीक है, आपको class समझ में नहीं आएगा। तो मैं इसलिए कह रहा हूं बार बार, इस class को आप अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लीजिएगा, ताकि हम जो नेक्स्ट class हम लेकर आएंगे उसमें जो है ना आपको अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस class में बस इतना ही। आज का यह class आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इस class को जो है ना अपने सभी फ्रेंड्स को whatsapp और फेसबुक पे शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस class के माध्यम से english का जो, हिंदी का जो वर्ण है english में सीख लें, ठीक है। तो जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में, यानी class थ्री में, जिसमें हम दो अक्षर के हिंदी के शब्द को जो है ना english में लिखना सिखाएंगे।